पटेल और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आपके सामने आया हूँ। आज का टॉपिक है electro hydraulic turbine controller, in short इसे EHTC बोलते हैं। एक्चुअली Turbine Governing में हमारा इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक टरबाइन कंट्रोलर कैसे काम करता है, इसके कंट्रोल लूप तीन कंट्रोल लूप होते हैं, speed control loop, load control loop और third one is the pressure control loop. तो किस तरह से हमारा स्पीड कंट्रोल लूप काम करता है, किस तरह से लोड कंट्रोल लूप काम करता है, speed control to load control change over कैसे होता है और प्रेशर कंट्रोल लूप के किस तरीके से काम करता है, क्या इसमें प्रॉब्लम आता है ड्यूरिंग Turbine Rolling, हमको क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्वेशन में रखना है, क्या मॉनिटर करना है, क्या हमारा इंपॉर्टेंस होता है DN/DT का, TSC के मार्जिन कैसे जनरेट होते हैं, उन सब चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा। एक्चुअली TSC के मार्जिन, टरबाइन स्ट्रेस कंट्रोलर के जो मार्जिन है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, तो उसको अगर आपको देखना है तो मैं लिंक शेयर कर दूंगा। यहाँ पर मैं कंसिडर करूंगा कि TSC का मार्जिन क्या आ रहा है और DN/DT के बारे में भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उसका भी लिंक शेयर कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं EHTC। ये हमारा स्पीड कंट्रोल लूप है, यहाँ पे आप देख रहे हैं स्पीड रेफरेंस, ये speed reference, time dependent speed reference and third one is the speed controller. तो स्पीड रेफरेंस है जो हम स्पीड प्रोवाइड करते हैं, जो स्पीड इनपुट देते हैं MMI से, मैनुअल मशीन इंटरफेस, वो हमारा स्पीड रेफरेंस होता है। NITD speed reference time dependent, हमारा TSC का जो मार्जिन होता है, TSC margin कैसे आता है, तो ये सपोज TSC हमारे टरबाइन के control valve, stop valve, casing और शाफ्ट के सभी टेम्परेचर अगर according to the condition okay हैं तो हमारा 100% मार्जिन जनरेट होगा। इसके वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरीके से ये मार्जिन जनरेट होते हैं। अब सपोज मैंने अगर टरबाइन रोल कर रहा हूँ तो 360 RPM यहाँ पर स्पीड रेफरेंस में दिया है, तो ऑब्वियसली अगर इसका मार्जिन 100% है तो आउटपुट भी इसका 100% होगा, जो कि यहाँ पर हमने इनपुट दिया हुआ है 360 RPM। Next block में क्या होता है, स्पीड इवेल्युएशन। जो स्पीड हमारा टरबाइन का एक्चुअल स्पीड है जो प्रेजेंट टाइम में चल रहा है, उसमें हमारे तीन स्पीड सेंसर लगे रहते हैं जो स्पीड को कंटिन्यू एवेल्युएट करते रहते हैं। सपोज ये हमारा टरबाइन 300 RPM में है तो इसका जो आउटपुट होगा 360 RPM तो मैंने इनपुट दिया है, 300 RPM actual speed आ गया है, तो 60 RPM के लिए स्पीड कंट्रोलर को ये इनपुट देगा। सपोज ये 10% में चल रहा था 300 RPM में, तो ये थोड़ा सा 2% इंक्रीज हो जाएगा, सो that 360 RPM लाने के लिए ट्राई करेगा। अभी ये जो है लॉजिक गेट है, मैक्सिमम लॉजिक गेट और minimum logic gate. Maximum logic gate का क्या फंक्शन होता है कि जो स्पीड, जो इनपुट उस पर गैदर्ड होते हैं, जो उनमें मैक्सिमम होगा उसको आउटपुट बनाएगा। अभी लोड कंट्रोल लूप तो हमारा सर्विस में नहीं है, तो ऑब्वियसली ये 0% होगा। अभी हम स्पीड कंट्रोल में टरबाइन को रोल कर रहे हैं, तो जो 12% है यहाँ पे इनपुट बनेगा, 12% और 0%, इसमें जो मैक्सिमम उसको आउटपुट बना देगा। मैक्सिमम क्या है 12%, ये मैक्सिमम यहाँ पे 12% को आउट करेगा। अभी हमारा टरबाइन स्पीड कंट्रोल मोड में चल रहा है, तो ये 12% के लिए हमारा यहाँ पर जो आप देख रहे हैं पोजीशन सेट पॉइंट, ये एक्चुअली इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक टरबाइन कंट्रोलर का वॉल्व लिफ्ट कंट्रोलर है। Valve lift controller means valve lift के लिए क्या हमारा कमांड जाएगा ये यहाँ से डिसाइड होगा। इसे EHTC position set point या वॉल्व लिफ्ट कंट्रोलर बोलते हैं। तो इसका जो कमांड है वो जाएगा हमारा इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक कन्वर्टर में। इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक कन्वर्टर क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को हाइड्रोलिक सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। तो अकॉर्डिंग टू the output ये हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर डेवलप करेगा। हाइड्रोलिक प्रेशर किसका डेवलप करेगा, जो हमारा सेकेंडरी ऑयल प्रेशर है उसके प्रेशर को इंक्रीज करेगा। जब सेकेंडरी ऑयल प्रेशर इंक्रीज होगा तो हमारे टरबाइन के जो कंट्रोल वॉल्व है, ये हमारा HP turbine है, HP turbine में HPCV 1, HPCV 2, IPCV 1 and IPCV 2 इस कंट्रोल वाल्व के ओपनिंग को इंक्रीज करेगा, क्योंकि हमारा कमांड 360 RPM का है और एक्चुअल स्पीड 300 RPM है। तो इसको स्पीड कंट्रोल मोड में जब टरबाइन का रोलिंग हो रहा होगा तो वो कौन से पैरामीटर हैं जिन पर हमको स्पेशल अटेंशन देना है, उनको मॉनिटर करना है प्रॉपरली। सपोज मैंने स्पीड रेफरेंस जो है 2950 RPM यहाँ पे प्रोवाइड किया, TSC का मार्जिन अगर 100% आ रहा है तो क्या होगा, इसका आउटपुट जो होगा स्पीड रेफरेंस टाइम डिपेंडेंट का ये 2950 होगा। अभी देखते हैं कि अगर टरबाइन का RPM 600 RPM है तो इन दोनों का जो डिफरेंस बनेगा वो स्पीड कंट्रोलर के लिए जाएगा। तो स्पीड कंट्रोलर का आउटपुट इंक्रीज हो जाएगा, जो हमारा 15% 12% चल रहा था वो अभी 50% 55% इस तरीके से हमारा स्पीड कंट्रोलर का आउटपुट होगा। तो जब टरबाइन का RPM increase होगा, ये हम जानते हैं कि हमारा जो टरबाइन का वाइब्रेशन का ट्रिपिंग है वो 2850 RPM पर सर्विस में आता है, उसके पहले हमारा वाइब्रेशन का ट्रिपिंग सर्विस में नहीं होगा। तो टरबाइन को ये कौन सा प्रोटेक्शन है जो इस ड्यूरेशन में प्रोटेक्ट करेगा। अभी एक चीज़ और है, TSC margin जो होता है वो क्रिटिकल स्पीड जोन में TSC margin यहाँ पर ब्लॉक नहीं लगाएगा। जो भी आउटपुट होगा स्पीड रेफरेंस का वही यहाँ पर NRTD का आउटपुट बनेगा। तो सोचने वाली बात है ये हमारा TSC का मार्जिन भी इनफेक्टिव हो गया है और वाइब्रेशन की ट्रिपिंग भी सर्विस में नहीं है, तो टरबाइन का प्रोटेक्शन क्या होगा। इसके बारे में मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनाया है dN/dt। तो चलिए समझते हैं dN/dt क्या होता है। टरबाइन का एक्सेलरेशन, अगर टरबाइन का एक्सेलरेशन क्रिटिकल जोन में 100 रिवैल्यूएशन पर मिनट से कम हो जाता है तो हमारा टरबाइन रोल बैक हो जाएगा, रोल बैक हो जाएगा, सोकिंग स्पीड में आ जाएगा। जो सोकिंग स्पीड थी 600 RPM वहां पर रोल बैक हो जाएगा। तो इसको हमको मॉनिटर करना है dN/dt को। It must be more than 108 RPM per minute, 108 revolution पर मिनट। ये टरबाइन का एक्सेलरेशन हमको चेक करना है ड्यूरिंग Turbine Rolling. अगर ये 108 से कम हुआ तो रोल बैक कर देगा। मोस्टली ये क्या होता है, 300, 330 इस तरह से ये dN/dt show करेगा आपको Turbine Rolling में। तो जब ये स्पीड अचीव कर लेगा, स्पीड अचीव कर लेगा तो क्या होगा, ये 55 या 60% इस तरीके से सपोज कर लेते हैं 50% है। अब क्या होगा, जब टरबाइन का रोलिंग हो जाएगा, अब हम यूनिट को सिंक्रोनाइज करने वाले रहेंगे। यूनिट को जैसे ही हम सिंक्रोनाइज करेंगे तो उसके बाद में हमारा स्पीड कंट्रोल से लोड कंट्रोल का हमको चेंज ओवर देखना है। और यहाँ पर जो आप स्पीड कंट्रोल एक्टिव देख रहे हैं, यहाँ पर लोड कंट्रोल एक्टिव यहाँ पर आपको शो करेगा जब प्रॉपरली चेंज ओवर हो जाएगा। तो बताता हूँ मैं चेंज ओवर कैसे होता है। सपोज मेरा 2990 RPM यहाँ पे मैंने इनपुट दिया, 2950 के बाद 2990 RPM input दिया। अगर TSC का मार्जिन 100% है तो ओबियसली ये आउटपुट भी 2990 होगा। अब अगर एक्चुअल स्पीड भी मेरा 2990 आ गया, टरबाइन 2990 RPM में अभी रोल कर रहा है। अब क्या होगा, अब हम जब सिंक करने वाले होंगे तो हमारा जो जनरेटर का वोल्टेज है और फ्रीक्वेंसी है उसको मैच करने के लिए समवॉट इंक्रीज करेंगे टरबाइन RPM को यहाँ से और 3000 के नियर बाय लेकर आएंगे। जब वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी मैच करेगा तो यूनिट सिंक्रोनाइज होगा। यूनिट सिंक्रोनाइज होने के बाद में जैसे ही हमारा लोड आएगा 600 मेगावाट यूनिट जब सिंक्रोनाइज होता है तो यहाँ पर 60 से 75 मेगावाट इस तरीके से लोड, इंस्टेंट लोड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जब ये लोड यहाँ पर आ जाएगा तो ये है मिनिमम गेट। यहाँ पर हम PR maximum, PR maximum क्या होता है, ये लोड मैक्सिमम है, हमारा मशीन किस लोड तक लोड हो सकता है, इसको मैनुअली यहाँ पर इनपुट देना पड़ता है। 630 RPM मैंने दे दिया। अभी लोड कंट्रोल एक्टिव नहीं है तो यहाँ इस ब्लॉक का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अभी हम load control, speed control to load control change over देखते हैं। जैसे ये लोड कंट्रोलर का आउटपुट यहाँ पर जनरेट होगा 675 मेगावाट के लिए, ये इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। सपोज ये 30 था तो 40, 45, 50 इस तरीके से इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही हमारे वॉल्व जो है ना सिंक्रोनाइज होने के बाद में 100% ओपन होंगे और एक टाइम आएगा, देखते रहना हमारा स्पीड कंट्रोलर का जो आउटपुट है और लोड कंट्रोलर का आउटपुट। जैसे ही ये मेरा लोड कंट्रोलर का आउटपुट स्पीड कंट्रोल से मैक्सिमम होगा, उसी इंस्टेंट में मशीन जो है हमारा स्पीड कंट्रोल से लोड कंट्रोल यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पर आपको लोड कंट्रोल एक्टिव हो जाएगा और ये 50% है जो डिक्रीज होकर 6%, 5% इस तरीके से हो जाएगा। हमारा अभी स्पीड कंट्रोल से लोड कंट्रोल में चेंज ओवर हो गया, से लोड कंट्रोल का चेंज ओवर हो जाएगा। तो जो लोड है वो लोड कंट्रोलर के थ्रू हमारा मेंटेन होगा।
यहाँ पर सपोज 100 मेगावाट मैंने लोड रेफरेंस दिया MMI से, ये हमारा टाइम डिपेंडेंट लोड रेफरेंस है। अगर TSC का मार्जिन 100% आ रहा है तो ये ब्लॉक हमारा 100% इनपुट को यहाँ ट्रांसफ़र कर देगा, ये 100 मेगावाट आ गया। डेल्टा PR actually क्या होता है, जो प्रेशर के डिफरेंस होते हैं जब हम मशीन को CMC में चलाते हैं तो उस समय ये जनरेट होता है यहाँ से प्रेशर डेविएशन से। तो चलिए, ये है RGMO, restricted governing mode of operation. जब कभी अगर टरबाइन का स्पीड एक सर्टेन रेंज से, सर्टेन रेट से इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है तो restricted governing mode of operation से यहाँ फ्रिक्वेंसी इन्फ्लुएंस अगर ऑन रहेगा तो ये एडिशन या सब्ट्रैक्शन होता है। ये RGMO के बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो अभी समझ लीजिए कि हमारा RGMO का यहाँ पे कोई इनपुट ऐड नहीं हो रहा है या ना सब्ट्रैक्ट हो रहा है। तो ये जो आउटपुट है यहाँ पर 100 मेगावाट होगा, ये मिनिमम ब्लॉक है। मिनिमम लॉजिक गेट क्या होता है, जो यहाँ पर इनपुट गैदर्ड होंगे उनमें से जो मिनिमम होगा उसको आउटपुट बना देगा। अब मशीन के लिए मैंने यहाँ पे 630 मेगावाट यहाँ पे मैक्सिमम लोड प्रोवाइड किया है कि जो टरबाइन है वो मैक्सिमम 630 मेगावाट तक ही जा सकता है जनरेटर का आउटपुट। तो इन दोनों में से मिनिमम क्या होगा, 100 मेगावाट मिनिमम होगा। तो 100 मेगावाट को ये आगे ट्रांसफर करेगा 100 मेगावाट। और अगर यूनिट लोड 75 मेगावाट है तो लोड कंट्रोलर क्या करेगा, 100 माइनस 75, तो 25 मेगावाट के लिए लोड कंट्रोलर का जो पोजीशन है, लोड कंट्रोलर एक्स्ट्रा यहाँ पर आउटपुट प्रोवाइड करेगा। सपोज ये 70% है तो इस 70% ये मैक्सिमम ब्लॉक में जाएगा। जो यहाँ पर इनपुट गैदर हो रहे हैं ये 70% ये आगे ट्रांसफर करेगा, ये मिनिमम ब्लॉक है। तो 70% के अकॉर्डिंग जो EHTC का पोजीशन सेट पॉइंट है वाल्व लिफ्ट कंट्रोलर का, वो यहाँ पर 75 80% इस तरीके से पोजीशन जनरेट करेगा। इसका आउटपुट जाएगा इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक कन्वर्टर के लिए, यहाँ पर करंट के वैल्यू को इंक्रीज करेगा जिससे सेकेंडरी ऑयल प्रेशर इंक्रीज होगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट करता है हाइड्रोलिक सिग्नल में। और हमारा सेकेंडरी ऑयल प्रेशर जैसे ही इंक्रीज होगा, HP control valve, IP control valve इनके पोजीशन को इंक्रीज कर देगा और लोड इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा लोड कंट्रोल लूप वर्क करता है। और नेक्स्ट है प्रेशर कंट्रोल लूप। लूप किस तरीके से काम करता है, तो प्रेशर कंट्रोल लूप में कंट्रोल के दो मोड होते हैं, इनिशियल प्रेशर मोड और लिमिट प्रेशर मोड। सपोज अगर इनिशियल प्रेशर मोड में अगर हमारा रन कर रहा है तो जो प्रेशर का रेफरेंस है लोड के अकॉर्डिंग जो प्रेशर कर्व से प्रेशर जनरेट होगा, सपोज ये 145 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है 400 420 मेगावाट में, और हमारा एक्चुअल स्टीम का जो प्रेशर है वो 140 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो टरबाइन सेट जो है वो तुरंत लोड को डाउन करना स्टार्ट कर देगा जब तक कि मेन स्टीम का प्रेशर 145 kg नहीं आ जाएगा। ये इनिशियल प्रेशर कंट्रोल है, इसमें बहुत अनस्टेबल ऑपरेशन होता है। सेकंड है लिमिट प्रेशर। लिमिट प्रेशर में क्या होता है कि प्रेशर का एक रेंज रहता है, उस रेंज तक हमारा लोड तो कांस्टेंट रहेगा, लेकिन टरबाइन के जो वॉल्व रहेंगे उनका थ्रोटल स्टार्ट होना होगा या wide open according to the condition. Suppose अगर लोड 440 मेगावाट है और मेरा एक मेन स्टीम का जो प्रेशर है वो एक्चुअल प्रेशर से, रेफरेंस प्रेशर से कम है, तो इस कंडीशन में वॉल्व को थ्रोटल करेगा, वो प्रेशर को 145 kg लेकर आएगा, तब तक टरबाइन का लोड भी समवॉट डिक्रीज होगा। ये लिमिट प्रेशर होता है। इस तरीके से ये मैंने EHTC में तीनों मोड को डिस्क्राइब किया, speed control, load control and pressure control. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। प्लीज़ अगर आपका कोई डाउट रहता है तो उसको कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, और अगर डाउट नहीं रहता है तो वीडियो को लाइक करके मुझे कम से कम ये मैसेज दें कि मेरे वीडियो को अब आपका क्या रिस्पॉन्स है मेरे वीडियो के लिए। Thank you.